सो हेलो सिविल इंजीनियर, आज का जो मैं वीडियो लेके आया हूँ बहुत ही डिमांडेड वीडियो है। शेड का डिजाइन कैसे करते हैं, TRUSS का डिजाइन कैसे करते हैं staadpro सॉफ्टवेयर में, और उसका ड्राइंग हम AutoCAD सॉफ्टवेयर में कैसे उसको देखेंगे, वो सारे चीज़ मैं ये वीडियो में कवर करूंगा एक ही वीडियो में। तो ये वीडियो को आप अच्छे से देखिए, मैं टाइम वेस्ट ना करते हुए ये वीडियो को जल्दी से स्टार्ट करता हूँ। और अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि मैं आगे जाके ऐसे बहुत सारा वीडियो लेके आऊँगा फॉर सिविल इंजीनियर के लिए। तो ये जो मेरा एक TRUSS बनेगा, ठीक है ना, ये एक लाइव प्रोजेक्ट है, प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट है। ये जो मेरा एक TRUSS बनेगा, ये TRUSS के लिए आपके पास डाटा क्या होना चाहिए, आपको लैंड का साइज, प्लॉट का साइज आपको पता होना चाहिए। तो जो मेरा यहाँ पे TRUSS बनेगा उसका जो साइजेस है वो 30.5 मीटर उसका लेंथ है, और उसका जो विड्थ होगा वो बाहर से बाहर की तरफ 12.5 मीटर का ये एक साइज का एक प्लॉट है, ठीक है ना। यहाँ पे मुझे TRUSS बनाना है, तो आपको पहले डिसाइड करना पड़ेगा कि आप कितना नंबर ऑफ TRUSS डालेंगे। तो मैं यहाँ पे डिसाइड किया कि मैं 5 मीटर स्पेसिंग में एक एक TRUSS में यहाँ पे डालूंगा। तो बीच में मेरा पूरा टोटल 5 मीटर स्पेसिंग में मैं TRUSS डालूंगा, और ये साइड वाला और ये साइड वाला मेरा 5.125 हुआ। इसलिए हुआ क्योंकि मैं ये सेंटर से कैलकुलेट किया हूँ। तो ऐसे ही मेरा कुछ डायमेंशन यहाँ पे निकला है। फर्स्ट वाला आया, आया है मेरा 5.125, लास्ट भी सेम, और इन बिटवीन मेरा 5 मीटर का यहाँ पे आया है। और यहाँ पे अगर मैं TRUSS का सेंटर टू सेंटर डायमेंशन अगर देखूंगा तो वो 12.25 मीटर का यहाँ पे आ रहा है। तो ये आपके पास डाटा होना चाहिए जहाँ पे आप TRUSS बनाएंगे उसका साइजेस और नंबर ऑफ TRUSS आप कितना रखेंगे। तो यहाँ पे टोटल 7 नंबर ऑफ TRUSS यहाँ पे आपका आएगा, निकल के आएगा। उसके बाद आपको सेकेंड डाटा आप ये आप खुद से आपको क्रिएट करना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पे मुझे पता है ये दो कॉलम, क्योंकि ये लाइन में एक कॉलम रहेगा, ये लाइन में एक कॉलम रहेगा, तो दोनों कॉलम के बीच में जो गैप है वो 12.25 मीटर का स्पेसिंग में यहाँ पे कॉलम रहेगा। ये दोनों साइड पे ही कॉलम रहेगा, बीच में कोई भी कॉलम यहाँ पे हम क्रिएट नहीं करेंगे as per the client requirement. तो यहाँ पे आपको सेंटर टू सेंटर मिल गया। और ये TRUSS का हाइट यहाँ पे मेरे पास मिला है 1.195, ये मैं एक टेंटेटिवली लिया हूँ। तो ये अप्रोक्सीमेटली कितना आता है, ये जो आपका डायमेंशन दिख रहा है twelve point sorry twelve point two five जो निकला है, इसमें आप क्या कीजिएगा, जो आपका डायमेंशन निकला है यहाँ पे आप 12 उसको डिवाइड कर दीजिएगा, 12.25 पे अगर सॉरी 6 डिवाइड कीजिएगा। जो राइजर का हाइट कैलकुलेशन करने के लिए यहाँ से लेके आप 6 डिवाइड करेंगे तो वो आपका निकल के आ रहा है 2041, तो वो उसके आसपास ही रखिएगा, 2041 उसका निकल के आ रहा है। तो मैं थोड़ा इसको कम करके 1995 उसको मैं रखा हूँ सेंटर टू सेंटर डायमेंशन मेरा। उसके बाद यहाँ पे जो कॉलम का जो हाइट होगा, ओके, तो घर का हाइट होगा वो ये बेस से लेके ये जो TRUSS का नीचे तक ये जो डायमेंशन है वो 8 मीटर का आना चाहिए, ओके, उसको 8 मीटर का क्लियरेंस चाहिए, इसलिए मैं यहाँ पे 8 मीटर लिया हूँ।
उसके बाद यहाँ पे राइजर का हाइट वो लेंथ डिवाइडेड बाय सिक्स किया, उसके आसपास में रखा हूँ और ये राइजर का हाइट कैलकुलेशन किया। उसके बाद यहाँ पे मैं क्या किया, यहाँ पे नंबर ऑफ यहाँ पे मैं सेकेंडरी मेंबर ज्वाइन किया हूँ। तो अगर ये सेकेंडरी मेंबर देखेंगे तो ये देखिए चौदह सौ में रखा हूँ पहला वाला। उसके बाद बाकी इसको आपको खुद से क्रिएट करना पड़ेगा। ये पहला वाला मैं फोर्टीन हंड्रेड रखा हूँ, बाकी यहाँ पे वन थाउजेंड पे रखा हूँ और लास्ट में जितना निकला है इतना वह यहाँ पे रखा हूँ। तो ये मेरा सारे सेकेंडरी मेंबर यहाँ पे मैं कनेक्ट किया हूँ वर्टिकली। तो ये जो मेंबर है इसको आपको खुद से ही कैलकुलेशन करना पड़ेगा, खुद से ही क्रिएट करना पड़ेगा उसका सेंटर और सेंटर। तो ये मेरा इतना हो गया। ओके, आपको मिलेगा ओनली ये प्लॉट का साइज, उसी हिसाब से आप ये सेंटर टू सेंटर डायमेंशन ले लीजिएगा। कॉलम का हाइट आपको पता होगा पहले से, और राइजर का हाइट निकाल के ये जो आप सेकेंडरी मेंबर डालेंगे, क्योंकि ऊपर हम डालेंगे पॉर्लिन और नीचे डालेंगे हम टाई मेंबर, ठीक है ना। तो ये आपको खुद से ही क्रिएट करना पड़ेगा। तो इसको मैं डायमेंशन वगैरह यहाँ पे दिखाने के लिए आपको रखा था, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। तो इसको आपको खुद से ही क्रिएट करना पड़ेगा। तो मैं ऐसे कुछ यहाँ पे क्रिएट किया हूँ। अभी क्या करना पड़ेगा, ये जो सेंटर लाइन है इसको आपको staadpro सॉफ्टवेयर में ट्रांसफर करना पड़ेगा और वहां पे उसको हम कंप्लीटली डिजाइन करेंगे। डिजाइन करने के बाद हम यहाँ पे आके उसका ड्राइंग चेक करेंगे, ठीक है ना। डिजाइन के हिसाब से हम ड्राइंग यहाँ पे चेकआउट करेंगे, उसका ड्राइंग ड्रॉ करेंगे, ठीक है ना। तो अभी ये सेंटर लाइन मैं खुद से क्रिएट किया हूँ। अभी ये जो सेंटर लाइन है, क्योंकि यहाँ पे मेरा प्लान भी है ना, इसको मैं अलग से एक फाइल में ले लेता हूँ। इसको कंट्रोल सी करता हूँ, उसके बाद अलग से एक फाइल ओपन कर लिया। यहाँ पे यू एन एंटर करके यहाँ पे मैं पहले यूनिट को सेटिंग कर लेता हूँ। जो डेसिमल होगा वो इंजीनियरिंग होगा, सॉरी डेसिमल ही रहेगा आपका, क्योंकि मेरा जो TRUSS है वो मिलीमीटर पे है, ठीक है ना। तो आप TRUSS टावर जितना भी आपका STEEL STRUCTURE है उसको आप मिलीमीटर पे बनाएंगे तो अच्छा होगा, क्योंकि जो स्टील का सेक्शन वगैरह मिलता है वो मिलीमीटर पे ही कैलकुलेट होता है। तो मिलीमीटर रखेंगे, इसको हम जीरो रखेंगे, जो इंच है इसको हम मिलीमीटर ओके कर देंगे। उसके बाद हम डी एंटर करेंगे, मॉडिफाई करेंगे, यहाँ पे भी हम उसका यूनिट सेटिंग कर लेते हैं। प्राइमरी यूनिट में आएंगे, डेसिमल रखेंगे, इसको जीरो पे रखेंगे, और जो टेक्स्ट है, जो टेक्स्ट का हाइट होगा मैं उसको दो सौ रखता हूँ, दो सौ millimetre, align with line dimension. उसके हिसाब से जो अलाइन एरो का मार्क होगा उसको उसका फिफ्टी परसेंट रखता हूँ, hundred. Okay, set current, okay. ये मैं कुछ किया नहीं, ये मैं ओनली डायमेंशन सेट किया। उसके बाद कंट्रोल भी करता हूँ, क्योंकि वहां से मैं कॉपी किया था, आई थिंक ठीक से हुआ नहीं, फिर से कंट्रोल भी। अच्छा, यहाँ पे मेरा पेस्ट हुआ नहीं, तो दोबारा मैं यहाँ पे जाता हूँ, उसको सिलेक्शन किया, कंट्रोल सी, दोबारा यहाँ पे आता हूँ, कंट्रोल भी। तो यहाँ पे ओहो आ गया था, आ गया था। अब जेड एंटर ए एंटर करेंगे तो वो दिखाई देगा। तो बहुत बार हो गया है, इसको मैं डिलीट कर लेता हूँ, फिर से और एक बार कंट्रोल भी करता हूँ, तो ये मेरा यहाँ पे आ गया। अब थोड़ा डायमेंशन को क्रॉस चेक कर, कर लीजिएगा कि ठीक से डायमेंशन आया है या नहीं आया। तो आठ मीटर यहाँ पे डायमेंशन एट थाउजेंड मिलीमीटर ये सही है, ठीक है ना। अभी इसको मैं क्या करूंगा, उसको मैं डीएक्सएफ फाइल में सेव करूंगा, क्योंकि इसको मुझे staadpro में ट्रांसफर करना है। तो फाइल में जाऊंगा, यहाँ पे जो ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पे भी जा सकते हैं और फाइल मेनू बार में भी जा सकते हैं, ठीक है ना।
और यहाँ पे एक ऑप्शन होगा ड्राइंग यूटिलिटीज, उसके बाद यहाँ पे पर्ज ऑप्शन होगा, पर्ज ऑप्शन को क्लिक करके यहाँ पे पर्ज ऑल कीजिएगा। उसके बाद ये सेकंड वाला ऑप्शन को क्लिक कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे हम उसको फिल्टर कर रहे हैं, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है ना, इसको कॉपी करने के बाद और नेसेसरी लेयर यहाँ पे आ जाता है, तो वो सारे ना आए, इसलिए एक बार इसको हम फिल्टर कर लिए। उसके बाद फाइल जाके उसको सेव एज कर लेंगे, सेव एज उसको मैं यहाँ पे सेव करता हूँ, ठीक है ना। इसको डेस्कटॉप फाइल में सेव करूंगा, आपका लोकेशन पे ये डेस्कटॉप फाइल, इसमें लिख देता हूँ मैं TRUSS, TRUSS. उसके बाद इसको सिंपली सेव कर दिया। सेव करने के बाद इसको मैं क्लोज कर दूंगा, इसको नो कर दूंगा। तो मेरा ओरिजिनल फाइल ये है, वहां से मैं सेव कर लिया इसको। अभी मैं क्या करूंगा, staadpro को ओपन करूंगा। तो यहाँ पे मेरा इतना ओपन हो गया। यहाँ पे मैं क्या करूंगा, पहले तो मैं कॉन्फ़िगरेशन में जाऊंगा। कॉन्फ़िगरेशन जाने के बाद यहाँ पे पहले मैं यूनिट को मैट्रिक्स से सिलेक्शन करूंगा, मैट्रिक है तो ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मैं न्यू करूंगा और यहाँ पे भी मैट्रिक्स है, यहाँ पे मैं इसको लिखता हूँ TRUSS, मैं यहाँ पे TRUSS का डिजाइन करूंगा। उसके बाद यहाँ पे ब्राउज करके मैं अपना लोकेशन चॉइस करूंगा, जो लोकेशन में उसको मैं सेव करने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैं एक फोल्डर क्रिएट किया था, यहाँ पे मैं उसको सेव कर लिया। उसके बाद यहाँ पे क्रिएट किया, क्रिएट करने के बाद मेरा फोल्डर ओपन होके आ गया। ये मीटर में है, कोई दिक्कत नहीं, मीटर में भी ले सकते हैं, मिलीमीटर में भी आप ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इसको मैं ठीक है मीटर में रहने देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं, मीटर मिलीमीटर दोनों यूनिट में यहाँ पे चलेगा। उसके बाद यहाँ फाइल में आऊंगा, उसके बाद यहाँ पे इंपोर्ट एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक करूंगा, डेस्कटॉप फाइल में क्लिक करूंगा, जहाँ पे सेव किया था उसको सिलेक्शन करके ओपन करूंगा। यहाँ पे आपका जो तीन ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पे आप नो चेंज, वाई ऑफ और जेड ऑफ है। नो चेंज मीन्स अगर आप कोई प्लान को ट्रांसफर कर रहे हैं AutoCAD से staadpro में, अगर कोई प्लान को चेंज कर रहे हैं तो वहां पे आपको क्या करना पड़ेगा, वाई ऑफ करना पड़ेगा और जेड ऑफ। और कहीं पे अगर आप एलिवेशन को ट्रांसफर कर रहे हैं, जैसे कि मेरा ये एलिवेशन है, अगर ऐसा कुछ एलिवेशन को अगर ट्रांसफर करना है तो वहां पे आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे आपको नो चेंज करना पड़ेगा। तो नो चेंज कीजिए, अगर एलिवेशन होगा तो, प्लान होगा तो वाई ऑफ कीजिए। तो यहाँ पे नो चेंज किया, उसके बाद यहाँ पे ओके कर दिया। तो यहाँ पे ओरिजिनल मेरा यूनिट क्या था, मिलीमीटर न्यूटन, तो यहाँ पे आपको मिलीमीटर न्यूटन ही रखना है, ओके करना है। वो फाइल अब यहाँ पे ट्रांसफर हो रहा है विथ एलिवेशन के साथ। तो यहाँ पे मेरा एलिवेशन ट्रांसफर हो गया है। अभी यहाँ पे फ्रंट व्यू से देख लेते हैं, ठीक है ना। ये देखिए, ये मेरा फ्रंट व्यू, ये मेरा टॉप व्यू, तो ये आइसोमेट्रिक व्यू, तो ये मेरा कंप्लीटली यहाँ पे ट्रांसफर हो चुका है, ठीक है ना। ट्रांसफर होने के बाद अभी यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए अगर मैं एक मेंबर को सिलेक्शन कर रहा हूँ तो टोटल सिलेक्शन हो रहा है। ये देखिए एक को सिलेक्शन कर रहा हूँ टोटल, तो इसको मुझे ब्रेक करना है। ब्रेक करने के लिए टोटल मेंबर को सिलेक्शन करूंगा, ज्योमेट्री मेनू बार जाऊंगा, यहाँ पे आपका एक ऑप्शन आएगा ये वाला इंटरसेक्ट, यहाँ पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे ओनली माउस को रखिएगा, माउस रखने के बाद यहाँ पे इंटरसेक्ट बीम होगा, क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद भी यहाँ पे इंटरसेक्ट सिलेक्टेड बीम होगा, उसको सिलेक्शन कीजिए, ओके कीजिए। 49 न्यू मेंबर क्रिएटेड। अभी देखिए ये सेपरेट हो गया होगा, जितना भी मेंबर है वो सेपरेट हो गया होगा। थोड़ा व्यू जाके फ्रंट व्यू में चेकआउट कर लेते हैं, चलिए फ्रंट व्यू में चेकआउट कर लेते हैं।
तो ये देखिए ये आपका यहाँ पे ट्रांसफर हो गया। ये देखिए यहाँ पे क्या हुआ है, ये जो जॉइंट है यहाँ पे एक एक्स्ट्रा नोड पॉइंट ज्वाइन कर लिया है। तो हम ऐसे ज्वाइन नहीं करके इसको यहाँ पे कनेक्ट होता तो अच्छा होता। इसको मैं डिलीट कर देता हूँ, ये दोनों को मैं डिलीट कर दिया क्योंकि यहाँ पे गलती था इसलिए डिलीट किया। इसको मैं मैनुअली यहाँ पे ज्वाइन कर लूंगा। ज्योमेट्री में जाऊंगा, यहाँ पे आठ बीम आइकन को सिलेक्शन करूंगा, यहाँ से यहाँ तक ज्वाइन कर लूंगा। आपका जैसा होगा उसी हिसाब से कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे मैं कनेक्ट नहीं करूंगा, ये छोटा सा बीम हो जाएगा, बाद में वो दिक्कत होगा वहाँ पे। अभी देखिए ये छोटा सा बीम है, उसको मुझे क्या करना है, ये दोनों जो बीम है उसको एक करना है। तो इसको सिलेक्शन कीजिए, ये दोनों बीम को अलग अलग है तो ये एक करना है, इसको मर्ज कर लीजिए, इसको सिलेक्शन कर लीजिए, इसको सिलेक्शन कर लीजिए। ये मर्ज करेंगे तो ये नोट पॉइंट हट जाएगा। तो ज्योमेट्री में आइए, यहाँ पे मर्ज कर लीजिए, मर्ज मर्ज। देखिए यहाँ पे एक गलती था इसलिए इसको मैं यहाँ पे सॉल्व किया, बाकी यहाँ पे सारे सही है, ठीक है ना। ये एक TRUSS है, तो मैं आपको यहाँ पे बताया था यहाँ पे आपको सेवन नंबर ऑफ TRUSSES बनाना है, तो मेरा ये एक TRUSS बन गया। बाकी ये TRUSS को मैं क्या कर सकता हूँ, कॉपी पेस्ट कर सकता हूँ। उससे पहले यहाँ पे मुझे क्या करना पड़ेगा, तो अभी हम क्या करेंगे, पहले सबसे पहले हम प्रॉपर्टी डालेंगे। तो जो भी प्रॉपर्टी में उसका साइजेस, तो ये कॉलम है और ये नीचे वाला जो हिस्सा है ये टाई बीम है, ठीक है ना। ऊपर वाला जो हिस्सा है वो उसको राफ्टर बोलते हैं। तो सबसे पहले ये जो कॉलम है सबसे ज्यादा लोड ये कैरी करेगा, ठीक है ना, तो उसमें एक साइजेस हम डालेंगे। उसके बाद ये जो नीचे वाला हिस्सा है और जो ऊपर वाला हिस्सा है उसको बोलते हैं मेन मेंबर। ये जो टाई बीम और ये जो राफ्टर वाला हिस्सा है ये आप इसको बोलते हैं आपका मेन मेंबर। उसके बाद वो ज्यादा लोड कैरी करेगा। उसके बाद ये जो हिस्सा दिख रहा है ये बीच में जो है वो भी लोड ज्यादा कैरी करेगा। उसके बाद ये ये जो दो दिख रहा है, ये चार दिख रहा है, ये लोड कैरी करेगा। बाकी बाद में हम सेकेंडरी मेंबर को डालेंगे। तो ऐसे हम अलग अलग टाइप का साइजेस यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे, ठीक है ना। तो ये दोनों को बोलते हैं मेन मेंबर, ये है आपका टाई बीम, ये बोलते हैं राफ्टर, और बीच में जितना भी है वो सारे आपका सेकेंडरी मेंबर। सेकेंडरी मेंबर का काम क्या है, ये मेन मेंबर को स्टेबल करता है। और मेन मेंबर का काम क्या है, ये जो मेन मेंबर का काम क्या है, टोटल लोड को कैरी करता है और कॉलम में ट्रांसफर करता है टू द फाउंडेशन. तो ऐसे हम अलग अलग साइजेस का यहाँ पे प्रॉपर्टी मटेरियल हम यहाँ पे डालेंगे। तो अभी तो हम एग्जैक्टली ये नहीं डाल सकते क्योंकि हमको पता नहीं है कौन सा साइजेस यहाँ पे पास करेगा, वही तो हमको निकालना है यहाँ पे। तो अभी एजम्पशन करके डालते हैं। तो यहाँ पे मैं प्रॉपर्टी में जाऊंगा, अच्छा अलग अलग साइजेस यहाँ पे हम डालेंगे। यहाँ पे इसको मैं डिलीट कर लेता हूँ, ये पहले से था, ठीक है। हम प्रॉपर्टी डालेंगे, प्रॉपर्टी डालेंगे तो क्या होगा, हम as for the client requirement ये ऊपर वाला जितना भी सेक्शन है यहाँ पे हम ट्यूब सेक्शन डालेंगे। ट्यूब मीन्स आपका रेक्टेंगुलर या स्क्वायर का जो ट्यूब होता है, ठीक है ना, जो रेक्टेंगुलर और स्क्वायर का जो पाइप जैसा होता है वहां उसको यहाँ पे डालेंगे, तो अलग अलग साइजेस के साथ क्लाइंट के रिक्वायरमेंट के हिसाब से। और जो दोनों कॉलम है, कॉलम में हम क्या डालेंगे, आई सेक्शन डालेंगे, I S M भी डालेंगे, ठीक है ना। वो क्लाइंट के रिक्वायरमेंट के हिसाब से ही ये शेप ऑफ द मटेरियल हम चॉइस करेंगे, लेकिन साइजेस क्या होगा वो तो डिजाइन के ऊपर डिपेंड करेगा। तो पहले मैं कॉलम के लिए डिफाइन करूंगा। तो यहाँ पे सेक्शन डाटाबेस में आऊंगा, आने के बाद यहाँ पे मैं इंडियन पे आऊंगा, ठीक है ना। इंडियन पे आने के बाद पहले तो ये दोनों के लिए मैं क्या करूंगा, I S M B provide करूंगा। तो यहाँ पे I S M B कहाँ पे अवेलेबल होता है, आई शेप में होता है, एस शेप में होता है। मैं एस शेप में जाऊंगा। एस शेप में जाने के बाद यहाँ पे देखिए I S M B 100 है, ओके, अलग अलग साइज का है यहाँ पे। तो आपको शेप तो पता चल गया कि यहाँ पे I S M B ही डालना है, वो क्लाइंट के रिक्वायरमेंट के हिसाब से, लेकिन कौन सा साइज डालना है वो मुझे पता नहीं है, तो मैं एज्यूम करके 200 ले लेता हूँ। जब फेल होगा तो बाद में उसको चेंज करेंगे डिजाइन करने के बाद। तो ये मैं पहले ले लिया, मैं मेरा कॉलम के लिए I S M B 200। उसके बाद ये नीचे वाला हिस्सा और ऊपर वाला हिस्सा के लिए मैं क्या लूंगा, ट्यूब लूंगा। तो ट्यूब आप चॉइस करेंगे, यहाँ से आपका देखिए ट्यूब है, यहाँ से भी आप चॉइस कर सकते हैं। अदरवाइज यहाँ पे बेटर होगा, मैं कहाँ से चॉइस करूंगा, टाटा स्ट्रक्चर से चॉइस करूंगा। टाटा में देखिए यहाँ पे रेक्टेंगुलर अवेलेबल है, स्क्वायर अवेलेबल है, होलो सेक्शन, ओके, और सर्कुलर यहाँ पे आपका अवेलेबल है। तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा, मैं स्क्वायर सेक्शन लेता हूँ, स्क्वायर सेक्शन नीचे और ऊपर के लिए। तो ये भी आपका मेन मेंबर है, ज्यादा लोड कैरी करेगा, तो उसके लिए यहाँ पे मैं क्या करूंगा, मैं, मुझे पता नहीं है कौन सा पास होगा, तो यहाँ पे मैं हंड्रेड हंड्रेड फोर को ले लेता हूँ। पास होगा तो इंक्रीज, फेल होगा तो इंक्रीज करेंगे, पास होगा तो कम करके देखेंगे। ये ले लिया। उसके बाद ये जो बीच वाला हिस्सा है इसके लिए मैं अलग सा साइजेस लेता हूँ, क्योंकि ये भी ज्यादा लोड आपका कैरी करेगा। तो इसके लिए मैं यहाँ पे ले लेता हूँ, मुझे पता नहीं एग्जैक्टली क्या पास होगा, यहाँ पे मैं सेवेंटी सेवेंटी थ्री पॉइंट टू ले लेता हूँ, ठीक है ना, ये वाला लेता हूँ, ये बीच वाला हिस्सा के लिए। उसके बाद ये जो दो मेन मेंबर है, ये भी ये सेकेंडरी मेंबर है, लेकिन ये दो का भी ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि ये बीच में ज्यादा लोड आपका ट्रांसफर होगा, बेंडिंग मोमेंट होगा। तो ये जो दो हिस्सा है वो उसके लिए भी मैं कुछ अलग सा प्रॉपर्टी लूंगा, मैं इसके लिए रेक्टेंगुलर साइजेस लूंगा। तो वो पूरा अपने के ऊपर डिपेंड करता है कि आपका रेक्टेंगुलर लेंगे या स्क्वायर लेंगे, लेकिन मुझे रेक्टेंगुलर या स्क्वायर से ही चॉइस करना है। तो ये साइजेस मैं लूंगा। यहाँ पे मैं क्या लेता हूँ, मैं सपोज यहाँ पे ले लेता हूँ sixty six, sixty six, sixty six, thirty three and two point six, मैं इसको कंसिडर करता हूँ, ठीक है ना। ये जो साइजेस है ये साइजेस को मैं कंसिडर करता हूँ फॉर मैं, अ, secondary main member, okay, secondary member के लिए। और मैं 3.6 ले लेता हूँ, थोड़ा बड़ा करके लेता हूँ, ओके। और बाकी जितना भी आपका सेकेंडरी मेंबर है उसके लिए हम अलग से साइजेस प्रोवाइड करेंगे। मैं स्क्वायर सेक्शन लेता हूँ उसके लिए। ये, ये जो मैं साइजेस दे रहा हूँ ना, ये एजम्पशन साइजेस है, आप कुछ भी एजम्पशन करके ले सकते हैं। ये मैं छोटा सेक्शन लेता हूँ 32, 32, 2.6, ये छोटा सा सेक्शन यहाँ पे मैं प्रोवाइड करता हूँ। तो ऐसे मैं अलग-अलग यहाँ पे प्रॉपर्टी ले लिया। मुझे शेप कौन सा लेना है ये तो क्लाइंट के ऊपर डिपेंड करता है, और साइजेस कौन सा होगा वो लोड के ऊपर डिपेंड करता है। तो वो मैं एजम्पशन करके लिया हूँ। तो ये दोनों को सिलेक्शन किया, I S M B को सिलेक्शन किया, assign to selected beam, assign yes, ये मैं असाइन कर लिया। उसके बाद इसको कहाँ पे डालूंगा, इसको डालूंगा मैं ये नीचे और ऊपर, ये जितना भी मेन मेंबर है मेन मेंबर पे ही उसको मैं अप्लाई करूँ। तो इसको पहले को सिलेक्शन किया, कंट्रोल प्रेस करूंगा, सेकंड को सिलेक्शन करूंगा। अगर कंट्रोल छोड़ देता हूं तो क्या होता है देखिए आप, ये सिलेक्शन होगा तो बाकी आपका ऑन सिलेक्ट हो जाता है। तो आप कंट्रोल को प्रेस करके रखिएगा और माउस से एक एक करके ऐसे सिलेक्शन कीजिएगा। ये सारे मेरा मेन मेंबर है जो कि मेरा टोटल लोड को ये कैरी करता है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा बड़ा सेक्शन प्रोवाइड करूंगा।
Okay, assign to selected beam, assign yes. उसके बाद ये जो मेंबर है आपका 72 72 3.2, ये मैं बीच वाला हिस्सा के लिए लेता हूँ, ये मैं एजम्पशन करके ले रहा हूँ, this sizes is not 100% आपका कंफर्म। ओके, वो तो हम डिजाइन करेंगे, डिजाइन के बाद जो भी निकल के आएगा उसको यहाँ पे हम चॉइस करके प्रोवाइड करेंगे। और इसको मैं यहाँ पे भी ले लेता हूँ क्योंकि ये हॉरिजॉन्टल मेंबर ये भी ज्यादा आपका लोड कैरी करेगा। ये थोड़ा सिलेक्शन ठीक से हुआ नहीं, ये मैं पूरा एजम्पशन करके ले रहा हूँ, ठीक है ना। ओके, ये दोनों को लिए मैं ये वाला सेक्शन प्रोवाइड किया। उसके बाद ये वाला सेक्शन मैं कहाँ पे प्रोवाइड करूंगा, ये दोनों के लिए। ये पूरा एजम्पशन करके ले रहा हूँ, फिर से बोल रहा हूँ, ये एजम्पशन करके ले रहा हूँ। तो सारे प्रॉपर्टी हो गया, ओनली एक प्रॉपर्टी मिसिंग है। तो मिसिंग एक ही प्रॉपर्टी मिसिंग होगा तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, यहाँ पे सिलेक्ट मेनू बार पे आइए, यहाँ पे मिसिंग प्रॉपर्टी ऑप्शन होगा, यहाँ पे मिसिंग प्रॉपर्टी पे सिलेक्शन कीजिए। तो जितना भी प्रॉपर्टी डाला गया होगा, बाकी जितना भी मिसिंग होगा वो आपका हाईलाइट करेगा। असाइन टू सिलेक्टेड भी असाइन येस कर लीजिए। अभी देखिए सारे प्रॉपर्टी हो गया, फिर से चेक कीजिए, ये देखिए आपका और मिसिंग प्रॉपर्टी यहाँ पे शो नहीं करेगा। राइट क्लिक कीजिए, रेंडरिंग कीजिए, तो एक का यहाँ पे मैं प्रॉपर्टी डाल दिया। ये देखिए अच्छे से देखिए, मेरा जो एक मेंबर था, एक मेंबर का प्रॉपर्टी मैं यहाँ पे अच्छे से आपका डाल दिया। तो इतना डालने के बाद अभी हम क्या करेंगे, ओके ये मेरा एक TRUSS का हो गया। सिमिलरली यहाँ पे मुझे कितना नंबर ऑफ TRUSS, तो ये तो मेरा एक प्रॉपर्टी मैं एजम्पशन करके लिया। एजम्पशन करके लेने के बाद यहाँ पे मेरा कितना प्रॉपर्टी आएगा, कितना TRUSS आएगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात नंबर ऑफ यहाँ पे TRUSS मेरा आएगा, जो कि पहला का और सेकंड का डायमेंशन होगा इतना, और बीच वाला का फाइव थाउजेंड। तो इसको मैं क्या करूंगा, कॉपी कर सकता हूँ। कॉपी करूंगा तो वन बाय वन करना पड़ेगा, मैं एट ए टाइम उसको कॉपी करता हूँ। सिलेक्शन किया, ज्योमेट्री में गया, यहाँ पे ट्रांसलेशनल रिपीट करूंगा, नंबर ऑफ स्टेप यहाँ पे वाई सॉरी जेड एक्सिस करूंगा। ये मेरा कौन सा एक्सिस में कॉपी होगा, जेड एक्सिस में। नंबर ऑफ स्टेप कितना होगा, नंबर ऑफ स्टेप मीन्स ये बीच में स्पेसिंग कितना निकलेगा, एक दो तीन चार पाँच छह। अगर सात नंबर ऑफ TRUSS है तो मेरा सिक्स स्पेसिंग यहाँ पे निकल के आ रहा है, तो यहाँ पे जो स्पेसिंग होगा वो सिक्स कीजिए। साइजेस अलग अलग है, पहला वाला है फाइव पॉइंट वन टू फाइव और लास्ट वाला भी है फाइव पॉइंट वन टू फाइव, इतना डालिएगा, और बीच वाला जितना भी है साढ़े फाइव। उसके बाद सिंपली इसको ओके कर लीजिएगा। तो ये देखिए मेरा यहाँ पे TRUSS कॉपी होके आ गया है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात नंबर ऑफ TRUSS यहाँ पे अलग अलग डायमेंशन पे यहाँ पे आ गया होगा। यहाँ पे देखिए नोट टू नोट डिस्टेंस में थोड़ा चेक कर लेता हूँ, ये वाला है फाइव पॉइंट वन टू फाइव, बीच वाला है फाइव और ये वाला भी है फाइव पॉइंट वन टू फाइव। जैसे मैं कॉपी किया था उसी हिसाब से यहाँ पे कॉपी होके आ गया है। इतना आने के बाद अभी मुझे क्या करना है, ऊपर वाला जो आपका मेंबर दिख रहा है, ये ऊपर वाला जो मेंबर दिख रहा है, ये ऊपर वाला मेंबर, इसको मुझे कनेक्ट करना है, सारे इंटर, इंटरकनेक्शन करना है, इसके साथ ये, इसके साथ ये इंटरकनेक्शन करना है। उसको क्या बोलते हैं, पोर्लिन मेंबर बोलते हैं, उसको बोलते हैं पोर्लिन मेंबर। और जो नीचे वाला हिस्सा है, नीचे वाला हिस्सा को भी मैं उसको कनेक्ट करूंगा। कैसे करूंगा देखिए, आप व्यू में जाइए, ये ऊपर वाला जो कनेक्शन है उसको बोलते हैं पॉर्लिन और नीचे वाला जो कनेक्शन है उसको बोलते हैं टाई मेंबर, टाई मेंबर। तो राइट क्लिक कीजिए, select cursor to node cursor कीजिए। कहाँ कहाँ पे मुझे पॉर्लिन डालना है, जैसे कि मुझे यहाँ पे एक पॉर्लिन, ये देखिए आपका हाईलाइट हो गया होगा। जहां जहां पे मेरा यहाँ पे जो सेकेंडरी मेंबर कनेक्ट हुआ है वहां पे मैं एक एक पॉर्लिन मुझे डालना है। देखिए इतना पॉर्लिन मुझे यहाँ पे कनेक्ट करना है और नीचे भी जो आपका सेक्शन होगा वहां पे भी मुझे ज्वाइन करना है, तो एक छोड़ के एक मुझे नीचे डालना है। इसको बोलते हैं टाई मेंबर। ये देखिए एक छोड़ के एक जो टाई मेंबर है वो पूरा टोटल मैं कनेक्ट नहीं कर रहा हूँ, एक को छोड़ के एक डाल रहा हूँ। तो यहाँ पे भी एक लिंक प्रोवाइड होता है, ऊपर भी क्या होता है एक लिंक प्रोवाइड होता है, दोनों में लिंक अप होता है। ओके, उसके बाद ज्योमेट्री जाऊंगा, यहाँ पे मैं connect beam along Z axis करूंगा, वो जेड एक्सिस में ऑटो कनेक्शन हो जाएगा। ये देखिए अब व्यू में आइए, आइसोमेट्रिक व्यू पे चेक कीजिए, ये देखिए कनेक्शन हो गया, ऊपर में एक कनेक्शन हुआ, नीचे में एक कनेक्शन हुआ। उसका प्रॉपर्टी भी डालूंगा, उसका प्रॉपर्टी में यहाँ पे फिर से मैं यहाँ पे सेक्शन डाटाबेस में आऊंगा, मैं यहाँ पे कुछ अलग सा प्रॉपर्टी लूंगा, सेम ट्यूब सेक्शन ही लूंगा। यहाँ पे टाटा स्ट्रक्चर, यहाँ पे मैं, अ, स्क्वायर लेता हूँ, मैं कौन सा लूंगा, कौन सा लूंगा, मैं यहाँ पे फोर्टी फोर्टी, अ, टू पॉइंट सिक्स या थ्री पॉइंट टू ये लेता हूँ। फेल होगा तो बाद में इसको चेंज करेंगे, आर करेंगे, क्लोज करेंगे। इसको फिर से मिसिंग प्रॉपर्टी में डाल देते हैं। यहाँ पे सिलेक्ट में आऊंगा, मिसिंग प्रॉपर्टी, यहाँ पे देखिए जो प्रॉपर्टी डाला गया नहीं है वो ऑटोमेटिकली हाईलाइट हो जाएगा, एस I S. अगर वीडियो आपको स्पीड लग रहा होगा तो आप उसको रिवाइज करके भी देख सकते हैं। राइट क्लिक कीजिए, रेंडरिंग कीजिए, ये देखिए मेरा यहाँ पे टोटल मेंबर यहाँ पे बन के आ गया है। ये देखिए, ये देखिए साइजेस आपको छोटा लग रहा होगा, लेकिन अभी तो मैं डिजाइन किया नहीं हूँ, बाद में डिजाइन करेंगे तो ये साइजेस को हम इंक्रीज करेंगे। तो ये देखिए मेरा इतना फ्रेम बन के आ गया है। इतना फ्रेम बन के आने के बाद अभी मुझे और क्या करना है, इस साइड में तो क्या होगा मेरा यहाँ पे साइड में स्टील सेक्शन होगा और बाद में उसको सीट से कवर किया जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे और एक चीज मुझे करना पड़ेगा, क्योंकि मुझे TRUSS को जो मेरा है वो ज्यादा सेफ रखना है, तो आपको ब्रेसिंग भी एक एक डालना पड़ेगा। अब ब्रेसिंग डालेंगे तो ब्रेसिंग क्या करता है, वो हॉरिजॉन्टल लोड को आपको रेजिस्ट करता है। जो ब्रेसिंग होता है वो हॉरिजॉन्टल लोड को रेजिस्ट करता है। तो मैं ब्रेसिंग कहाँ पे डालूंगा, ये नीचे वाला हिस्सा पे कहाँ पे डालूंगा आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पे, यहाँ पे ब्रेसिंग डालेंगे। यहाँ से ये, ये लेवल जो है ना, ये लेवल पे हम ब्रेसिंग डालते हैं। कैसे डालेंगे देखिए, और ब्रेसिंग सारे जगह पे नहीं चाहिए आपको, ब्रेसिंग चाहिए ओनली वो फास्ट में और लास्ट में, क्योंकि जब भी सेस्मिक लोड और या विंड लोड ये डायरेक्शन में आएगा तो यहाँ पे ये दो TRUSS के बीच में अगर अच्छा बॉन्डिंग होगा तो ये अंदर की तरफ उसका प्रेशर नहीं डालेगा, ठीक है ना। तो आपको यहाँ पे और यहाँ पे आपको ब्रेसिंग डालना है। तो ब्रेसिंग कैसे डालूंगा, यहाँ पे देखिए ये सेंटर वाला हिस्सा है, यहाँ पे ज्योमेट्री में जाऊंगा, आर बीम लूंगा, यहाँ से लेके यहाँ तक एक ब्रेसिंग डाल दिया, ओके क्रॉस, और यहाँ से लेके यहाँ तक एक क्रॉसिंग कर लिया, ये ब्रेसिंग, ये लेवल पे ब्रेसिंग किया, यहाँ से लेके यहाँ पे ब्रेसिंग, यहाँ से लेके यहाँ पे ब्रेसिंग। देखिए कैसे यहाँ पे क्रॉस डाला हूँ, कहाँ पे डाला हूँ, वो नीचे वाला हिस्सा पे। ये देखिए ऐसे ब्रेसिंग डालेंगे तो ये दोनों के बीच में एक अच्छा बॉन्डिंग क्रिएट होगा to resist the horizontal load like wind और सेस्मिक। ये देखिए यहाँ पे भी, यहाँ पे तो फर्स्ट में और लास्ट में डाला हूँ, बीच में मैं कहीं पे डाला नहीं हूँ। क्या होता है ना, कभी कभी जहाँ पे साइक्लोनिक प्रेशर बहुत ज्यादा होता है ना, वो एक छोड़ के एक डालते हैं। जैसे यहाँ पे डाले हैं, ये इसको छोड़ के फिर यहाँ पे डालेंगे, इसको छोड़ के, तो ऐसे एक एक छोड़ के भी डालते हैं, ठीक है ना। उसके बाद और एक चीज यहाँ पे अगर गौर से देखेंगे तो देखिए ये मेंबर और ये मेंबर के बीच में यहाँ पे एक कनेक्शन पॉइंट है। कनेक्शन पॉइंट पे आपका नोड पॉइंट आना चाहिए, लेकिन यहाँ पे नहीं आ रहा है। तो ये दोनों को सिलेक्शन कीजिए, ये दोनों को भी सिलेक्शन कर दीजिए। उसके बीच में एक नोड पॉइंट आना चाहिए, कनेक्शन बनना चाहिए। तो ये कनेक्शन बनाने के लिए ऐसे सिलेक्शन कीजिए, ज्योमेट्री मेनू बार में आइए, यहाँ पे उसको ब्रेक कर दीजिए, यहाँ पे इंटरसेक्ट सिलेक्टेड बीम कर दीजिए। इंटरसेक्ट हो जाएगा तो यहाँ पे अलग अलग बीम क्रिएट हो जाएगा। ओके, तो इसके लिए मुझे प्रॉपर्टी डालना है, सेपरेट प्रॉपर्टी डालूंगा इसके लिए। तो यहाँ पे प्रॉपर्टी में आऊंगा, इसके लिए मैं क्या करूंगा, जो ब्रेसिंग है यहाँ पे मैं एंगल डालूंगा, आईएसए एंगल। तो यहाँ पे मैं सेक्शन डाटाबेस में आऊंगा और ये जो भी डाल रहा हूँ ना वो मैं अपने हिसाब से डाल रहा हूँ, क्लाइंट को कंसर्न करके मैं डाल रहा हूँ, ठीक है ना। तो आप अपने क्लाइंट से कंसर्न कीजिए कौन सा सेक्शन वो प्रोवाइड करने वाला है, उसी हिसाब से आप डालिएगा। और ये आप आपके हिसाब से भी आप उसको सजेशन दे सकते हैं कि ये मेंबर आप डालिए तो वो अच्छा होगा। तो यहाँ पे इंडियन पे आऊंगा, इंडियन पे आने के बाद यहाँ पे एंगल पे आऊंगा। तो मुझे तो पता नहीं है कौन सा साइज यहाँ पे पास होगा, मैं कौन सा लूंगा, मैं कौन सा लूँ। यहाँ पे मैं स्क्वायर जैसा मीन्स इक्वल एंगल वाला लेता हूँ, दोनों साइड जैसे इक्वल रहेगा। तो इक्वल एंगल कौन सा है, दोनों साइड ये, ये इक्वल है, ये इक्वल है फिफ्टी फिफ्टी सिक्स, मैं इसको ले लेता हूँ। ये दोनों साइड में फिफ्टी फिफ्टी और उसका जो थिकनेस होगा सिक्स, ये fifty fifty six add and close. इसको सिलेक्शन किया, वहाँ पे सिलेक्ट किया, same missing property, missing property, जो प्रॉपर्टी डाला गया नहीं है उसमें यहाँ पे असाइन हो जाएगा। राइट क्लिक कीजिए, रेंडरिंग कीजिए। अभी देखिए यहाँ तक मेरा कवर हो गया है। ये देखिए ब्रेसिंग में डाल के रखा हूँ, यहाँ पे दो ये ब्रेसिंग, यहाँ पे भी मैं ब्रेसिंग, ये ब्रेसिंग हॉरिजॉन्टल लोड को आपका रजिस्ट करता है। उसके बाद यहाँ पे एक चीज मिसिंग लग रहा है, कौन सा मिसिंग है, ऊपर सीट रहेगा, जीआईएस सीट रहेगा, गाल्वानाइज आयरन सीट रहेगा। सीट कैसे प्रोवाइड करूंगा, ज्योमेट्री में आऊंगा, यहाँ पे आर प्लेट है, आर प्लेट के ऊपर क्लिक करूंगा, यहाँ पे एक बड़ा सा सीट ये साइड में डाल दूंगा। अलग अलग सीट यहाँ पे डाल सकते हैं। यहाँ पे एक सीट में डाल दिया ये साइड में, सिमिलरली ये साइड में और एक सीट डाल दूंगा। ऐसे तो बड़ा सीट होता नहीं है, लेकिन मैं ऐसे सीट डालूंगा, बाद में जब प्रैक्टिकली होगा तो वो इंडिविजुअल सीट आपका डाला जाता है। ऐसे मैं यहाँ पे एक सीट, यहाँ पे एक सीट डाल दिया, प्रॉपर्टी लिया, उसका भी मैं थिकनेस लूंगा, यहाँ पे थिकनेस पे जाऊंगा, ओके। और जो सीट का थिकनेस टू एम एम होता है, तो यहाँ पे मैं दो एम एम ले लिया। ये जो कॉन्क्रीट है उसको मैं क्या कर दिया, यहाँ पे मैं स्टील कर दिया।
ऐड क्लोज। इसको भी मिसिंग प्रॉपर्टी से असाइन करते हैं। यहाँ पे जीरो जीरो दिखा रहा है, लेकिन एडिट करेंगे तो यहाँ पे दिखाएगा दो हमें। Select missing property, missing property, assign yes, right click render. अभी थोड़ा चेक कर लेते हैं। ये देखिए, ये देखिए मेरा यहाँ पे सेट बन के आया है, लेकिन ये जो साइजेस है, साइजेस अभी तक मेरा कुछ फिक्स हुआ नहीं है। वो हम डिजाइन करने के बाद ही चेक करेंगे कि ये जो साइजेस हम प्रोवाइड किए हैं वो साइजेस आपका सही है कि नहीं है, या साइजेस को हम चेंज करेंगे, वो हम बाद में देखेंगे। ये देखिए इतना मेरा बन के आ गया है, तो मेरा यहाँ पे मेंबर जनरेट कंप्लीट हो गया है। उसके बाद क्या करेंगे, हम नीचे सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे। ओके, तो व्यू फ्रंट व्यू में हम चेकआउट करते हैं। अभी नीचे हम क्या करेंगे, सपोर्ट देंगे। तो सपोर्ट देने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे मैं सपोर्ट पे आऊंगा। सपोर्ट कहाँ पे, यहाँ पे सपोर्ट, यहाँ पे क्रिएट करूंगा, यहाँ पे फिक्स सपोर्ट ऐड क्लोज। उसके बाद ये फिक्स सपोर्ट टू को सिलेक्शन करूंगा, ये दोनों सपोर्ट को सिलेक्शन करूंगा, असाइन करूंगा, येस करूंगा। ये दोनों जगह पे आपका देखिए यहाँ पे सपोर्ट बन के आ गया है। ये देखिए सपोर्ट मेरा हो गया। ओके, तो ऐसे आप यहाँ पे सपोर्ट डाल सकते हैं। सपोर्ट हो गया मेरा, प्रॉपर्टी हो गया। अभी क्या करूंगा मैं, लोड प्रोवाइड करूंगा। लोडिंग के लिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पे लोडिंग पेज में आऊंगा। पहले मैं विंड लोड, सेस्मिक लोड, बाद में विंड लोड, उसके बाद डेड लोड, उसके बाद लाइव लोड, ऐसे सीक्वेंस में हम लोड प्रोवाइड करते हैं। तो यहाँ पे देखिए डेफिनेशन पेज में आऊंगा, यहाँ पे मेरा सेस्मिक डेफिनेशन है, इसको ऐड करूंगा। ऐड करने के बाद यहाँ पे जो टाइप होगा इसको आपको क्या करना पड़ेगा, इसको आपको सेस्मिक लोड का जो कोड है, हाईएस्ट कोड ये वाला इंडियन 1893 पार्ट 1 2016, इसको सिलेक्शन करूंगा, जनरेट करूंगा। जनरेट होने के बाद यहाँ पे आप सिटी चॉइस करें, कौन सा सिटी के लिए आप यहाँ डिजाइन करना चाहते हैं। ओके, ये मैं पूरा कंप्लीट वीडियो यहाँ पे अपलोड कर रहा हूँ, ये एक वीडियो पे, इसलिए वीडियो थोड़ा लेंथी हो सकता है, तो आप अच्छे से देखिएगा। अगर समझ में नहीं आ रहा, नहीं आ रहा है तो आप बार बार उसको रिवाइज करके देखिएगा, तो definitely you are getting the point, you will get. तो यहाँ पे जो सिटी होगा वो सिटी हम कौन से लेंगे वो अपने हिसाब से लीजिएगा। तो यहाँ पे मैं भुवनेश्वर के लिए लेता हूँ, मैं उड़ीसा का हूँ तो यहाँ पे भुवनेश्वर के लिए ले लिया। उसके बाद यहाँ पे जो ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पे दो ऑप्शन है, steel building with ordinary moment और steel building with special moment. यहाँ पे मैं स्पेशल मोमेंट को ही लेता हूँ, ठीक है ना, स्पेशल मोमेंट रेजिस्टिंग फ्रेम। उसके बाद जो इंपॉर्टेंस फैक्टर होगा, यहाँ पे आपका importance building, residential commercial building, all other building. तो यह मेरा कमर्शियल जोन होगा, यहाँ पे कमर्शियल सेट है तो यहाँ पे मैं कमर्शियल बिल्डिंग लूंगा। सॉइल का टाइप, ये सॉइल का टेस्टिंग के ऊपर डिपेंड करता है। तो यहाँ पे जो सॉइल है वो सॉइल का कंडीशन बहुत ही ज्यादा अच्छा है, तो यहाँ पे मैं हार्ड सॉइल लूंगा। ये सॉइल डाटा से ही आपको मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे जो आरसी मोमेंट रेजिस्टिंग बिल्डिंग लिखा है, यहाँ पे आपको सिलेक्शन करना है स्टील मोमेंट रेजिस्टिंग बिल्डिंग, इतना ही। उसके बाद जनरेट कीजिए, उसके बाद ऐड कीजिए, उसके बाद यहाँ पे क्लोज कर लीजिए। तो ये मेरा डेफिनेशन पेज हो गया सेस्मिक लोड का। तो उसका जो चार डायरेक्शन में मैं उसका लोड अप्लाई करूंगा, कैसे अप्लाई करूंगा, लोड केस डिटेल में आइए, यहाँ पे ऐड कीजिए, यहाँ पे जो लोडिंग टाइप है उसको आप सेस्मिक हॉरिजॉन्टल कीजिए, यहाँ पे लिखिए आपका ई क्यू एक्स प्लस। ऐसे आपको यहाँ पे चार डायरेक्शन पे प्रोवाइड करना है, E Q X plus, X minus, Z plus, जेड माइनस, चार डायरेक्शन पे हमें मैं प्रोवाइड किया, ऐड कर लिया, उसके बाद क्लोज कर लिया। पहला वाला को सिलेक्शन किया, ऐड किया, ऐड होने के बाद यहाँ पे मैं सेस्मिक लोड को सिलेक्शन करूंगा। यहाँ पे सेस्मिक लोड, ये एक्स है तो एक्स होगा, फैक्टर वन होगा ऐड। सेकेंड वन यहाँ पे सेस्मिक लोड, एक्स माइनस है, यहाँ पे माइनस एक्स, तो यहाँ पे जो फैक्टर होगा वो क्या होगा आपका माइनस वन। सिमिलरली जेड के लिए भी और जेड माइनस के लिए भी। ये देखिए मैं यहाँ पे चार डायरेक्शन में प्रोवाइड कर लिया। सिमिलरली अभी क्या करूंगा मैं विंड लोड अप्लाई करूंगा, तो विंड डेफिनेशन पे आइएगा, ऐड कीजिए, यहाँ पे जो ये सारे सेम रहेगा, ये जो कस्टम कोड है इसको आप चूज कीजिए, आपका ये वाला code one eight nine three sorry eight seven five part three, ये आपका विंड लोड का कोड है, इसको सिलेक्शन कीजिए, ऐड कीजिए, क्लोज। अब इसको सिलेक्शन कीजिएगा, ऐड कीजिए, हाइट और इंटेंसिटी ऑटोमेटिकली यहाँ पे आपका कैलकुलेट होके आएगा, तो यहाँ पे सिंपली जनरेट कीजिए। जनरेट करने के बाद यहाँ पे आपको जो सिटी जो था आपका उसको सिलेक्शन करना है। ओके, सिटी सिलेक्शन होने के बाद यहाँ पे आपका टेरेन कैटेगरी है, चार कैटेगरी, ये I S code पे आप उसको चेकआउट कर सकते हैं, I S, uh, eight seven five part three पे चेकआउट कर सकते हैं, ये कैटेगरी कौन सा होगा, तो ये मैं कैटेगरी थ्री लेता हूँ, ठीक है ना। और यहाँ पे जनरल बिल्डिंग रखिएगा। उसके बाद सिंपली यहाँ पे ओके, उसके बाद यहाँ पे क्या करेंगे हम, यहाँ पे आपको ऐड, उसके बाद यहाँ जो फैक्टर है उसको आपको क्या करना है, वन ऐड एंड क्लोज करना है, इसको सिलेक्शन करना है, इसको क्या करना है, assign to view, assign yes करना है। तो ये देखिए मेरा विंड लोड यहाँ पे प्रोवाइड होके आ गया है। इसको आप सिलेक्शन करेंगे, एडिट करेंगे तो यहाँ पे इंटेंसिटी देखते हैं सकते हैं, न्यूटन पर मिलीमीटर यहाँ पे दिखा रहा है, थोड़ा ये मुझे ठीक नहीं लग रहा है। मैं और एक बार यहाँ पे ज्योमेट्री में आता हूँ, ये जो यूनिट है इसको फिर से मीटर किलो न्यूटन अप्लाई करता हूँ। अभी फिर से चेक करता हूँ, इंटेंसिटी एडिट, हाँ ये देखिए किलो न्यूटन मीटर पे आ गया, लेकिन ये पूरा गलत हो गया, ये जो वैल्यू है ये गलत हो गया। तो यहाँ पे क्या करूँगा, ये आपका किलो न्यूटन पे कन्वर्ट करेंगे, तो यहाँ पे फिर से मैं जनरेट ले लेता हूँ क्योंकि वो यूनिट वहाँ पे गलत दिखा रहा था। फिर से भुवनेश्वर सारे ठीक है, इसको सिंपली खाली ओके करता हूँ। ये देखिए अभी ये कन्वर्ट होके आ गया, उसको सिंपली मॉडिफाई, तो वो भी आपको चेकआउट करना है ये यूनिट सही है कि नहीं है, वो आपका किलोमीटर मीटर स्क्वायर पे होना चाहिए, तो अभी सही है। उसके बाद यहाँ पे चार डायरेक्शन में प्रोवाइड करेंगे, लोड केस डिटेल ऐड किया, यहाँ पे जो आपका होगा ये आपका विंड लोड होगा, सिलेक्शन कीजिएगा विंड, यहाँ पे लिखिएगा विंड का चार डायरेक्शन, जैसे कि आपका यहाँ पे फिर, फिर फास्ट लिख दिया विंड एक्स प्लस, चार डायरेक्शन पे प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है ना।
ऐड किया, क्लोज किया। उसके बाद पहला वाले को सिलेक्शन किया, तब उसके बाद ऐड, उसके बाद यहाँ पे विंड लोड एक्स, ये आपका प्लस है तो एक्स होगा। यहाँ पे कुछ भी सिलेक्शन नहीं करना है, ओपन स्ट्रक्चर नहीं करना है, क्योंकि साइड में क्या होगा आपका वो सीट प्रोवाइड होगा, ठीक है ना। तो ये ओपन स्ट्रक्चर नहीं है, चारों तरफ आपका कवर होगा। इसको सिंपली ऐड कर लीजिए। सेकेंड वन को सिलेक्शन कीजिए, विंड लोड को सिलेक्शन कीजिए, यहाँ पे कहाँ पे विंड लोड है, विंड लोड को सिलेक्शन कीजिए, एक्स माइनस है तो ये एक्स माइनस और जेड माइनस को यूज मत कीजिएगा, यहाँ पे एक्स रखिएगा, ये फैक्टर को माइनस वन कीजिएगा तो माइनस एक्स हो जाएगा। Add. Similarly second one wind load Z add, और उसके बाद लास्ट वन, उसके बाद फिर से यहाँ पे हम क्या करेंगे, विंड लोड जेड फैक्टर हो जाएगा आपका माइनस वन। ऐसे आपको चार डायरेक्शन पे विंड लोड को प्रोवाइड करना है। देखिए सिलेक्शन करेंगे तो वो हाईलाइट करेगा, ये देखिए ये ओपन स्ट्रक्चर नहीं होगा क्योंकि चारों तरफ आपका कवर रहेगा। सेस्मिक लोड वैसे अभी सिलेक्शन करेंगे तो सिलेक्शन नहीं होगा, ओके, वो क्योंकि सेस्मिक लोड का जो प्रोसीजर है वो अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ। विंड लोड शो करेगा, सेस्मिक लोड आगे जाके शो करेगा, ठीक है ना। इतना होने के बाद अभी हम क्या करेंगे, डेड लोड और लाइव लोड प्रोवाइड करेंगे। तो लोड की इस डिटेल में जाऊंगा, ऐड करूंगा, यहाँ पे लोडिंग टाइप में मैं डेड लिखूंगा, यहाँ पे लिखूंगा dead load, dead load. Similarly यहाँ पे जो डेड है उसको मैं चेंज करके लाइव रखूंगा, यहाँ पे टाइटल पे रखूंगा live load, add and close. Dead load को सिलेक्शन करूंगा, ऐड करूंगा। डेड लोड में पहला लोड क्या आएगा आपका, सेल्फ वेट लोड आएगा। सेल्फ वेट लोड मीन्स ये जो खुद का लोड, ये जो मेंबर का खुद का वेट आएगा, तो इसको आप यहाँ पे ऐड एंड क्लोज कर दीजिएगा। ये सेल्फ वेट को सिलेक्शन कीजिए, assign to view, assign yes, तो ये टोटल स्ट्रक्चर का वेट आ गया। ये जितना भी स्ट्रक्चर है, स्ट्रक्चर में जितना भी खुद का वेट है वो यहाँ पे कंसिडर हो गया। अभी आपको देखना है कुछ यहाँ पे एक्स्ट्रा लोड आप कंसिडर कर रहे हैं क्या। अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे तो कुछ एक्स्ट्रा लोड आएगा नहीं, लेकिन यहाँ पे कौन सा वेट आ सकता है आपका, जैसे कि ये जो नीचे वाला जो मेंबर दिख रहा है, ये, ये जो नीचे वाला, ऊपर वाला है आपका पोर्लिन, पोर्लिन का जो नीचे वाला हिस्सा है, ये, ये जो ओके टाई मेंबर, जिसको मैं बोला टाई मेंबर, ये नीचे वाला, ये वाला, ओके, ये टाई मेंबर है, ये टाई मेंबर है, ये टाई मेंबर। टाई मेंबर में क्या होता है ना, वो लाइट वगैरह कनेक्शन होता है, वहाँ पे फैन वगैरह कनेक्टेड होता है, तो यहाँ पे हम कुछ एडिशनल लोड ले सकते हैं for this kind of different activity, okay. तो इसके लिए भी यहाँ पे हम डेड लोड पे कंसिडर कर सकते हैं, या हम उसको लाइव लोड पे कंसिडर करेंगे, ठीक है ना, क्योंकि वो फिक्स नहीं होता है, वो आपका वेरी करता है। और आपका जो वेरिएबल लोड जो है वो आपका लाइव लोड है, तो डेड लोड पे हम इतना ही रखेंगे। अभी लाइव लोड पे जाएंगे, ऐड करेंगे। जो मेंबर में आपको दिखा रहा था वहां पे क्या रखेंगे हम, यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा लोड हम कंसिडर करेंगे लाइव लोड के लिए, जहाँ पे कि फैन वगैरह लाइट वगैरह रखने के लिए काम आता है। तो ये लाइव लोड पे रखा है, इसको कहाँ पे लेंगे, मैं मेंबर लोड पे लेता हूँ। यूनिफॉर्म फोर्स पे ये जो फोर्स है इसको मैं माइनस जीरो पॉइंट वन कंसिडर करता हूँ, ये मेरा फैन और लाइट वगैरह के लिए। इसको ऐड किया, क्लोज किया। इसको लेकिन अप्लाई कहाँ पे करूंगा, व्यू पे आइएगा, फ्रंट व्यू पे कंट्रोल प्रेस कीजिएगा। ओके, यहाँ पे आपका एक मेंबर था। ओके, ऐसे सिलेक्शन करेंगे तो होगा नहीं, हमको क्या करना पड़ेगा, हम यहाँ पे क्या करेंगे, टॉप व्यू जाते हैं। ये जितना भी अच्छा ये व्यू पे नहीं होगा, ये जेड एक्सिस का मेंबर है, ये जितना भी मेंबर दिख रहा है ये जेड एक्सिस में आपका टाई मेंबर है। तो उसको सिलेक्शन करने के लिए यहाँ पे सिलेक्ट मेनू बार में आइए, beam parallel to Z axis कीजिए। ये देखिए जेड एक्सिस का मेंबर यहाँ पे सिलेक्शन होके आ गया। व्यू कीजिए, व्यू सिलेक्टेड ऑब्जेक्ट कीजिए, तो बाकी यहाँ पे सारे हाइड हो जाएगा। तो ये जो ऊपर वाला हिस्सा है वो आपका पॉर्लिन है, और नीचे वाला जो हिस्सा ये एक दो तीन चार पांच दिख रहा है ये आपका टाई मेंबर है। तो इसको मुझे टाई मेंबर पे प्रोवाइड करना है, यहाँ पे जहाँ पे आपका फैन लाइट वगैरह झुलाया जाता है। सिलेक्शन किया, assign to selected beam, assign yes. Live load में मैं बस इतना ही प्रोवाइड कर रहा हूँ। ये देखिए अच्छे से अगर दिख नहीं रहा है तो राइट क्लिक कीजिएगा, यहाँ पे लेवल कीजिए, यहाँ पे स्केल अप्लाई इमीडिएटली। ये जो डिस्टेंस फोर्स है इसको कम कीजिए, वहां पे दिखाई देगा। ये देखिए दिखाई दिया। और भी आपको अगर कहीं पे कुछ एडिशनल लोड लेना है तो वो आप ले सकते हैं, ठीक है ना। तो अभी के लिए मैं यहाँ पे मुझे लाइव लोड में ऐसे कुछ चाहिए नहीं, मुझे इतना ही वगैरह चाहिए जो कि मेरा जो फैन वगैरह का वेट को यहाँ पे सस्टेन करेगा। अगर आपको कुछ एडिशनल लोड चाहिए होगा तो यहाँ पे डेफिनेटली आप कंसिडर कर सकते हैं। तो मेरा ये डेड लोड पे पूरा लोड आ गया, लाइव लोड का भी यहाँ पे लोड आ गया। इतना आने के बाद यहाँ पे आप सेस्मिक लोड प्रोवाइड किए हैं तो यहाँ पे आपको एक स्टेप करना पड़ेगा। ये सेस्मिक लोड में ये जो डेड लोड का कंटेंट, डेड लोड में आपका ये सेल्फ वेट लोड और लाइव लोड का ये जो लोड है इसको कॉपी करके आपको ये सेस्मिक डेफिनेशन पे पेस्ट करना है। ओके, ये वीबी वैल्यू कैलकुलेशन करने के लिए ए एच मल्टीप्लाई बाय जो डब्ल्यू होता है मैनुअल कैलकुलेशन में वो है, उसको यहाँ पे आपको वो स्टेप को यहाँ पे फॉलो करना पड़ेगा। तो डायरेक्टली यहाँ पे मैं सिलेक्शन करके कंट्रोल सी करूंगा तो काम नहीं करता, राइट क्लिक करूंगा तो भी यहाँ पे कॉपी नहीं होता है। उसके लिए आपको कहाँ पे जाना पड़ेगा, यूटिलिटीज में आइए, यहाँ पे कमांड फाइल पे आइए, इसको सेव करते हैं। कमांड फाइल में आपको क्या करना पड़ेगा, इसको थोड़ा छोटा करते हैं। यहाँ पे आपको देखना है ये जोन वाला लाइन कहाँ पे, तो ये वाला जोन वाला लाइन यहाँ पे देखिए, ये वाला डिफाइन 1893, ये जो 1893 सेस्मिक लोड है, इसको सिलेक्शन करके डबल क्लिक कीजिए तो ये लाइन आ जाएगा जोन वाला लाइन। इसको सिलेक्शन करके एक एंटर प्रेस कीजिए तो यहाँ पे एक स्पेस आ जाएगा। इस स्पेस पे आपको ये डेड लोड का और लाइव लोड का कंटेंट को कॉपी करना है। तो यहाँ पे होने के बाद भी यहाँ पे आप एक टुगुल जो लिखा है इसको सिलेक्शन करेंगे तो यहाँ पे एक मार्किंग आ जाएगा, तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पे आपको पेस्ट करना है। कहाँ किसको कॉपी पेस्ट करना है, ये जो डेड लोड और लाइव लोड को। डेड लोड में क्या है, ये सेल्फ वेट है, इसको सिलेक्शन कीजिए, कंट्रोल सी कीजिए, यहाँ पे कंट्रोल we कीजिए, फिर से एक एंटर कीजिए। अभी ये जो लाइव लोड है, ये लाइव लोड को सिलेक्शन कीजिए, कंट्रोल सी कीजिए, यहाँ पे आके कंट्रोल we कीजिए।
ठीक है ना। ये देखिए कंट्रोल सी कंट्रोल we करेंगे तो यहाँ पे आ गया, ये दोनों आपका यहाँ पे इसको बड़ा कर लेते हैं, कॉपी पेस्ट यहाँ पे होके आ गया। अभी यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, जो कॉपी पेस्ट हुआ है यहाँ पे कुछ चेंजेस आपको करना पड़ेगा। ये जो माइनस सिंबल और जी वाई सिंबल है इसको आपको रिमूव करना पड़ेगा। यहाँ पे जो माइनस है और वाई है उसको भी आपको रिमूव करना पड़ेगा, इतना आपको करना पड़ेगा। लोड के पहले जो भी डायरेक्शन का सिंबल है और नेगेटिव सिंबल है इसको रिमूव करना है बस। उसके बाद यहाँ पे जो लोड लिखा है इसको सिंपली वेट लिखना है, ये सॉफ्टवेयर का डिमांड है, ठीक है ना। इसे लिखेंगे तो सॉफ्टवेयर अंडरस्टैंड करेगा कि ये मेरा कॉपी पेस्ट होकर लोड यहाँ पे आ गया। तो इतना ही करना है। उसके बाद यहाँ पे सिंपली सेव करके क्लोज कर लीजिए। अभी चेकआउट करते हैं वो यहाँ पे कॉपी पेस्ट होके आया या नहीं आया। ये मैं सेस्मिक लोड में चेक करता हूँ, ये देखिए कॉपी पेस्ट होके ये दोनों आ गया। इतना होने के बाद आपको एक स्टेप यहाँ पे फॉलो करना पड़ेगा, तो आपका यहाँ पे एनालिसिस कंप्लीट होता है। एनालिसिस एंड डिजाइन पे आइएगा, यहाँ पे एनालिसिस कमांड, उसके बाद ऐड क्लोज, उसके बाद post analysis command, define command, ये लोड को ट्रांसफर करेंगे। अच्छा, इससे पहले आपको और एक स्टेप फॉलो करना पड़ेगा, आपको लोड को कॉम्बिनेशन करना होगा। कॉम्बिनेशन में आपको फैक्टर ऑफ सेफ्टी डालना पड़ेगा, क्योंकि ये जितना भी मैं लोड प्रोवाइड किया हूँ, ये जो मैं स्टेप किया हूँ उसको आप इग्नोर कीजिएगा। यहाँ पे ये जो हम लोड प्रोवाइड किए हैं, जो कि आपका wind load, seismic load, dead load, live load, ये सारे लोड क्या है, ये आपका बेसिक लोड है। पहले आपको कॉम्बिनेशन करना है। कॉम्बिनेशन करने के लिए यहाँ पे लोड केस डिटेल में आइएगा, यहाँ पे सिंपली ऐड कीजिए। ऐड होने के बाद यहाँ पे डिफाइन कॉम्बिनेशन पे आइए। यहाँ पे आपको कुछ कॉम्बिनेशन आपको अपने हिसाब से डिफाइन करना पड़ेगा, ओके, मैनुअली। और आप यहाँ पे ऑटो कॉम्बिनेशन पे भी जा सकते हैं, यहाँ पे ऑटो कॉम्बिनेशन पे भी जा के यहाँ पे आप डिफाइन करेंगे, जो भी I S code पे अवेलेबल होगा वो यहाँ पे आके आ जाएगा। लेकिन मैं ऑलवेज प्रीफर करता हूँ define combination, okay. Define combination में ये जो डेड लोड लाइव लोड है इसको आपको 1.5 करना है, तो ये जो डिफॉल्ट वैल्यू है इसको 1.5 रखिए, डेड लोड लाइव लोड को इधर ट्रांसफर कर दीजिए 1.5 आर। बाकी लोड के साथ आपको 1.2 कॉम्बिनेशन करना है, तो इसको मैं 1.2 करता हूँ और ये डेड लोड लाइव लोड के साथ मैं सारे को इंडिविजुअली मैं कनेक्ट करूंगा। ये देखिए पहला वाला हो गया, उसके बाद सेकंड वाला, ऐसे आपको एक एक करके सारे को डेड लोड लाइव लोड के साथ कंबाइन करके जो फैक्टर ऑफ सेफ्टी है उसको 1.2 डालना पड़ेगा। 4 नंबर हो गया, अभी 5 नंबर यहाँ पे भी देखिए दिख रहा है 5 9 10, उसके बाद 6, उसके बाद 7, उसके बाद 8 9 10। ये देखिए मेरा यहाँ पे कॉम्बिनेशन हो गया, ये मेरा अल्टीमेट लोड है, ये सारे वर्किंग लोड था, ये सारे मेरा अल्टीमेट लोड है फैक्टर ऑफ सेफ्टी डालने के बाद। अब भी आपको वो स्टेप जाना पड़ेगा, analysis and design, analysis command, R close. एक बार अगर हो गया है दोबारा हो जाता है तो यहाँ पे देखिए दो बार आ गया, पहले मैं एक बार किया था, इसको डिलीट कर लेते हैं, एक बार ही रखिएगा। उसके बाद post analysis command, define command, ये जितना लोड है इसको ट्रांसफर करके add, support reaction, add then close. अब इसको सिलेक्शन कीजिएगा, assign to view, assign yes, बस इतना हो गया। अभी यहाँ पे रन एनालिसिस सेव कीजिएगा। तो यहाँ पे आपको कुछ अगर एरर आता है तो यहाँ पे आपको एरर शो करेगा, अगर कुछ मेंबर आपका फेल होता है तो। तो यहाँ पे मेरा कोई भी एरर नहीं आ रहा है, that means my load and my property and my modelling are hundred percent correct. अभी हम उसका डिजाइन कर सकते हैं। तो डिजाइन करने के लिए आपको यहाँ पे सिंपली स्टील के ऊपर क्लिक करना पड़ेगा, ठीक है। एनालिसिस एंड डिजाइन पे स्टील के ऊपर यहाँ पे जो करंट कोड है इसको आपको I S eight double zero रखना है। उसके बाद यहाँ पे कमांड ऑप्शन पे आइए, कुछ पैरामीटर यहाँ पे आपको ऐड करना पड़ेगा for seismic, for steel design. जैसे कि पहले हो गया check code add, fixed group add, member take off add, take off add, then close. इतना आपको करना है। उसके बाद इस सारे को सिलेक्शन करके simply assign to view assign yes करना है। ये मैं स्टील का डिजाइन कर रहा हूँ, तो I S code होगा I S eight double zero. देखिए इतना हो गया। इतना होने के बाद ये एनालिसिस कमांड को और एक बार रिपीट करना है, एनालिसिस कमांड आर क्लोज, बस इतना ही। उसके बाद रन एनालिसिस, उसके बाद सेव। अब यहाँ पे आपका डिजाइन कंप्लीट होके आता है। अगर जो भी फेल होगा तो यहाँ पे आपका शो करेगा। तो यहाँ पे देखिए 29 वार्निंग आ रहा है, तो यहाँ पे बहुत सारा मेंबर आपका फेल आ रहा है। तो इसको आप यहाँ पे डन कीजिए। मेंबर जो फेल है वो हम चेक कैसे करेंगे? ओके, पहले तो ये जो आपका सीट है, सीट का कुछ कलर यहाँ पे होके आ रहा है, डिफरेंट कलर आ रहा है, तो आपको सीट को हाइड करना है। तो ये टोटल मेंबर को मैं पहले सिलेक्शन करता हूँ, व्यू जाके व्यू सिलेक्टेड ऑब्जेक्ट करता हूँ, तो ये जो सीट है वो आपका हाइड हो गया, ठीक है ना। अभी यहाँ पे आता हूँ मैं, कहाँ पे आऊंगा, पोस्ट प्रोसेसिंग पे, सिंपली इसको ओके करूंगा। यहाँ पे जो डिफ्लेक्शन सिलेक्ट होके आया है इसको आप जस्ट अनचेक कीजिएगा, अनसेलेक्ट हो गया। यहाँ पे यूटिलाइजेशन रेशियो को क्लिक कीजिएगा। करने के बाद यहाँ पे देखिए कुछ कलर पे यहाँ पे आता है, ये देखिए कुछ अलग अलग कलर यहाँ पे आ रहा है, कुछ यहाँ पे ग्रीन कलर पे आ रहा है, कुछ यहाँ पे आपका रेड कलर पे आ रहा है, रेड ब्लू जैसा, ठीक है ना। तो यूटिलाइजेशन रेशियो में एक नंबर दिख रहा है, जहाँ पे नंबर एक से नीचे है वहां पे ग्रीन कलर आ रहा है, जहाँ पे वन से ऊपर है वहां पे ये रेड ब्लू कलर जैसा आ रहा है, ठीक है ना। तो आपको सारे को ग्रीन करना है, जैसे कि ये जो यूटिलाइजेशन रेशियो ये वन से कम होना चाहिए तभी जाके ये पास होगा। तो अभी देखेंगे तो यहाँ पे बहुत सारा मेंबर आपका फेल दिखा रहा है, ये बीच वाला को छोड़ के बाकी ऑलमोस्ट मेंबर आपका फेल दिखा रहा है। तो एक एक करके हम उसको पास कराएंगे, जैसे कि पहले कॉलम में पास कराएंगे। कॉलम में देखिए यूटिलाइजेशन रेशियो बहुत ज्यादा आ रहा है, तो कॉलम का साइजेस को पहले इंक्रीज करेंगे। प्रॉपर्टी में आएंगे, यहाँ पे जो कॉलम में दिया था एजम्पशन करके उसका साइजेस को अभी मैं क्या करूंगा, यहाँ पे इंक्रीज करूंगा, बढ़ाऊंगा और उसका मैं पास कराऊंगा। तो इसको सिलेक्शन किया, एडिट किया, 200 में फेल हो रहा है तो मैं 250 ट्राई करता हूँ, नहीं तो फिर से धीरे धीरे करके मैं बढ़ाऊंगा। तो मैं 250 I S M भी 250 ट्राई करता हूँ, चेंज यस, 250 हो गया, उसको रन करके देखता हूँ।
ऐसे आपको सारे मेंबर में पास कराना है जो जो भी आपका फेल दिखाएगा। तो अभी यहाँ पे पोस्ट प्रोसेसिंग ओके, इसको ऑन चेक यूटिलाइजेशन रेशियो नहीं, देखिए पहले 2.25 आ रहा था, अभी 1.68 आ रहा है, मीन्स पहले से बेटर है। एक से नीचे आएगा तो हम उसको ओके कर देंगे। फिर से प्रॉपर्टी में आऊँगा, ये भी फेल दिखा रहा है, इसको फिर से मैं क्या करूँगा 250 जो है इसको इंक्रीज करके मैं इसको 300 लेता हूँ अभी, I S M B 300 changes, तो ये ऑटोमेटिकली सॉफ्टवेयर पे कैलकुलेट होके आ जाएगा। अभी चेक करते हैं, 1 से नीचे आना चाहिए यूटिलाइजेशन रेशियो, तभी जाके वो ओके होगा, नहीं तो वो ओके नहीं होगा। उसका साइजेस को ऐसे इंक्रीज करना पड़ेगा। गो टू पोस्ट प्रोसेसिंग, यहाँ पे भी डायरेक्ट आप जा सकते हैं, go to post processing mode, done, okay. इसको ऑन चेक यूटिलाइजेशन रेशियो, अभी भी देखेंगे तो देखिए पहले से कम आया है, जो वन पॉइंट जो सिक्स था वो कम आके 1.5 आया है, और बढ़ाना पड़ेगा। या I S M B 300 जो है 300 को फिर से हम इंक्रीज करके उसको फिर से बढ़ाएंगे। हम जो 300 है 350 रखेंगे, I S M B 350। अच्छा, उससे पहले मैं और एक चीज करके देखता हूँ, अगर वो पास हो जाएगा तो अच्छा होगा, क्योंकि नीचे मेरा प्लिंथ बीम रहेगा। यहाँ पे क्या होगा आपका प्लिंथ बीम का जो जॉइंट रहेगा, प्लिंथ बीम कहाँ तक, स्टील के ऊपर तो आपका जो आपका बेस प्लेट होगा, बेस प्लेट के ऊपर तो स्टील होगा, लेकिन नीचे क्या होगा आपका प्लिंथ बीम होगा। तो यहाँ पे मेरा कोई कनेक्शन में दिया नहीं हूँ शायद, इसलिए मेरा फेल दिखा रहा है। तो आपको प्लिंथ बीम डाल के देखिएगा, उसके बाद अगर पास हो रहा है तो आप इंक्रीज मत कीजिए, क्योंकि नीचे अभी कोई कनेक्शन नहीं है तो बेसिकली वो फेल ही दिखाएगा। तो अभी मैं क्या करता हूँ, नीचे मैं एक बीम डाल देता हूँ, ऐसे पूरा यहाँ पे कनेक्ट कर दिया, ओके। नीचे दोनों साइड में दो बीम डाल देता हूँ, वो आरसीसी का बीम होगा, तो ये स्टेबिलिटी देगा, ये कॉलम को स्टेबल रखेगा। बाद में फिर से मैं चेक करूंगा। तो ये हो गया, इसका मैं इंटरकनेक्शन कर लेता हूँ। देखिए ये पूरा एक एक मेंबर है, ये पहले से कर रहा तो अच्छा होता, अभी मैं इसको कर रहा हूँ, इसको सिलेक्शन किया, सारे को मैं सिलेक्शन कर दिया, ज्योमेट्री दिया गया, यहाँ पे मैं इंटरसेक्ट कर दिया, तो जो भी इंटरसेक्ट नहीं हुआ होगा वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे इंटरसेक्ट होके आ गया होगा। तो उसके लिए मैं एक प्रॉपर्टी डालना पड़ेगा, तो यहाँ पे मैं आपको प्रॉपर्टी में जाके यहाँ पे डिफाइन करूंगा, ये डिफाइन में करूंगा क्योंकि ये आरसीसी का नीचे आरसीसी का कॉलम रहेगा, आरसीसी का कॉलम के ऊपर ये आपका आरसीसी का, अ, आपका प्लिंथ बीम रहेगा, उसके बाद आपका स्टील सेक्शन शुरू होता है। तो यहाँ पे डिफाइन में आऊंगा, यहाँ पे रेक्टेंगल, यहाँ पे सपोज मैं जो मेरा बीम होगा, बीम को भी यहाँ पे मैं एज्यूम करके लूंगा क्योंकि उसका भी आपको डिजाइन करना है, ठीक है ना। तो ये मैं दो सौ पचास, दो सौ पचास मीटर में ना 0.4 के साथ 0.25 करता हूँ, इतना मैं रखता हूँ, ठीक है ना, 0.4 0.25 में रखता हूँ। आर क्लोज, इसको सिलेक्ट, सिलेक्ट मिसिंग प्रॉपर्टी, ओके। ये बीम जो है वो आपका कौन सा डिजाइन में आएगा, वो आपका आएगा कंक्रीट डिजाइन में आएगा, ठीक है ना। देखिए राइट क्लिक करके रेंडरिंग करता हूँ, वो कंक्रीट डिजाइन में आपका आएगा, ये देखिए। तो अभी थोड़ा हम चेक कर लेते हैं, एनालिसिस करेंगे, रन करेंगे, सेव करेंगे। अभी देखते हैं 300 में पास हो रहा है कि नहीं हो रहा है। यहाँ पे अभी go to post processing mode, done करेंगे, ओके करेंगे, ये इसको क्लोज करेंगे, यूटिलाइजेशन रेशियो ये देखिए अभी पास हो रहा है 0.879 आ रहा है। ओके, मीन्स 1 से आपका नीचे आ रहा है, 1 से आपका नीचे आ रहा है, ये 0.965, तो इससे और कम हम नहीं करेंगे और बढ़ाएंगे नहीं, ठीक है ना, और बढ़ाएंगे नहीं। 0.91 आ रहा है तो ये पूरा पास हो रहा है, एग्जैक्टली पास हो रहा है। ये बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा तो क्या हो जाएगा ना, बहुत ज़्यादा पास हो जाएगा, तो हमको बहुत ज़्यादा भी पास नहीं करना है, जस्ट पास होगा तो भी वो काफ़ी है, क्योंकि हम फैक्टर ऑफ सेफ्टी भी प्रोवाइड करते हैं और कॉस्ट को भी हमको देखना है, तो ये पास है। तो ऐसे देखिए कॉलम पास हुआ तो बाकी यहाँ पे फेल हो रहा है, तो कॉलम जैसे पास हुआ वैसे आप बाकी मेंबर में भी प्रॉपर्टी को इंक्रीज करके बाकी मेंबर का भी साइजेस सेम प्रोसेस पे अप्लाई करेंगे। यहाँ पे प्रॉपर्टी पे आना, तो प्रॉपर्टी का जो भी मेंबर आपका फेल हो रहा है उसको पार्टिकुलरली सिलेक्शन करके तो साइजेस को चेंज करके आप उसका डिजाइन को देख सकते हैं और यूटिलाइजेशन रेशियो को 1 से कम कर सकते हैं। तो ये है उसका प्रोसेस। तो उसका डिजाइन करने के लिए अभी हम आगे जाते हैं, उसका ड्राइंग को स्टडी करते हैं, ठीक है ना। तो अभी हम उसका ड्राइंग स्टडी करेंगे। तो यहाँ पे मैं फाउंडेशन का डिजाइन किया नहीं हूँ, ओके। फाउंडेशन डिजाइन के लिए मैं डिफरेंट वीडियो बना के अपलोड किया था, आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। जो आरसीसी स्ट्रक्चर का जैसे फाउंडेशन का डिजाइन होता है, सेम प्रोसेस में इसका भी फाउंडेशन का डिजाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पे वो फाउंडेशन डिजाइन में क्या नहीं, स्पेशली ये मैं TRUSS का डिजाइन के लिए किया था, लेकिन मैं ड्राइंग पूरा टोटल स्टडी करा लेता हूँ। जैसे कि पहला हो गया यहाँ पे बेस प्लेट का सेंटर लाइन लेआउट। तो ये बेस प्लेट होता कैसा है, यहाँ पे देखिए ये बेस प्लेट, तो इसके नीचे क्या होता है, पहले होता है फाउंडेशन, फाउंडेशन के ऊपर अप टू कॉलम होता है, अप टू प्लिंथ लेवल तक, उसके ऊपर ये आपका बेस प्लेट यूज होता है। बेस प्लेट के ऊपर जब बेस प्लेट और कंक्रीटिंग होता है उस टाइम में ये जो बोल्ट है उसको इंसर्ट किया जाता है। बाद में ये बेस प्लेट देके ये आई सेक्शन को वहाँ पे असेंबल किया जाता है। देखिए आई से भी 300 जो पास हुआ था वो यहाँ पे हम प्रोवाइड किए, ठीक है ना। तो ये सारे चीज भी है आपका। और उसका लेआउट देखें तो ये देखिए 3 नंबर ऑफ बोल्ट यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है। उसके लिए रैम कनेक्शन सॉफ्टवेयर से ये बोल्टिंग का आप कनेक्शन देख सकते हैं। उसके लिए भी मैं डिफरेंट वीडियो बनाऊंगा, बोल्ट का कैसे सेपरेटली कैलकुलेशन होता है। तो सारे वीडियो अगर मैं इसमें अपलोड करूंगा तो ये बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाएगा। तो ये TRUSS के लिए पर्टिकुलरली था, ये बोल्टिंग का और फाउंडेशन का मैं बाद में आपको दिखाऊंगा। तो ये पहले हो गया आपका बेस प्लेट। तो ये देखिए ऐसे ये बेस प्लेट लगा हुआ है, ठीक है ना। बेस प्लेट के ऊपर ये आई सेक्शन आपका असेंबल किया गया है। उसके बाद ये TRUSS लेआउट प्लान, जैसे कि ये मेंशन है कहाँ पे कौन सा TRUSS है, कहाँ पे कितना TRUSS है, ठीक है ना। ये देखिए TRUSS 1, TRUSS 1 और बीच वाला सारे TRUSS 2 यहाँ पे लिखा है।
उसके बाद यहाँ पे फुटिंग लेआउट, ये देखिए फुटिंग का साइजेस यहाँ पे 2.3, 2.3 मीटर का फुटिंग है, फुटिंग डिजाइन से ये आपको मिलेगा। उसके बाद ये फुटिंग और कॉलम का आपका लेआउट है, डिटेल है, ठीक है ना। जैसे कि अप टू आपका प्लिंथ लेवल, एनजीएल लेवल तक यहाँ पे क्या है आपका फुटिंग है, और ये आपका कॉलम है, कॉलम के नीचे ये आपका फुटिंग है। तो ये कॉलम का साइजेस यहाँ पे वो आरसीसी का कॉलम होगा, उसके साइड में वो प्लिंथ बीम होगा। ये प्लिंथ बीम में मैं आपको दिखाया था डिजाइन, लेकिन क्या नहीं हुआ आरसीसी का, उसके लिए मेरा डिफरेंट वीडियो आप फॉलो कर सकते हैं। उसमें मैं कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर का बीम और फाउंडेशन का डिजाइन में बताया बताया हूँ। उसके बाद यहाँ पे देखिए रेनफोर्समेंट देखिए चार नंबर सिक्सटीन, चार नंबर ट्वेल्व रेनफोर्समेंट यहाँ पे कॉलम पे यूज हुआ है। और रेनफोर्समेंट फॉर स्लैब जो आपका बॉटम स्लैब होगा, फुटिंग होगा, फुटिंग पे आपका दस एम एम का एक सौ पैंतीस, एक सौ पैंतीस में यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है। उसके बाद यहाँ पे प्लिंथ बीम का लेआउट, जैसे कि मैं बोला था यहाँ पे, यहाँ पे प्लिंथ बीम प्रोवाइड किया था जो कि 250 के साथ 400 का, और जो प्लिंथ बीम का जो रेनफोर्समेंट होगा वो ऐसा होगा कुछ, ठीक है ना, तीन सोलह, तीन सोलह और यहाँ पे एक बारह आपका एक्स्ट्रा रहेगा, तीन सोलह, तीन सोलह, एक बारह आपका एक्स्ट्रा रहेगा। एक बारह की जगह आप यहाँ पे दो बारह ले सकते हैं नीचे वाला लेयर पे, ताकि कंस्ट्रक्शन करने के लिए इजी होगा, तो वो हम चेंजेस कर सकते हैं। और पर्टिकुलरली ये TRUSS का लेआउट है, ये देखिए TRUSS का डिटेल ये है, जो हम TRUSS उसमें डिजाइन किए थे उसका जो भी साइजेस आपका पास हुआ है उसी हिसाब से आप ओनली कॉलम को मैं दिखाया था यहाँ पे, बाकी सेक्शन भी जैसे पास हुआ है उसी सेक्शन हम प्रोवाइड किए। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे सारे में एक एक नंबर प्रोवाइड किया गया है, देखिए हर एक मेंबर पे एक एक नंबर प्रोवाइड किया गया है। ये देखिए सात छः ओके एक, ऐसे अलग अलग नंबर प्रोवाइड किया गया है। और वो नंबर के हिसाब से यहाँ पे कौन सा साइजेस कहाँ पे प्रोवाइड किया गया है, उसका लेंथ कितना है, उसका क्वांटिटी कितना होगा, वो यहाँ पे आपका प्रोवाइड किया गया है हर एक मेंबर का। जैसे कि यहाँ पे एक number S H S square hollow section, उसका साइजेस एक सौ बत्तीस, एक सौ बत्तीस, फाइव पॉइंट फोर पास हुआ है। तो वो देखेंगे तो ये वाला एक नंबर, ये देखिए ये एक नंबर है, ये, ये है दो नंबर और ये साइड भी दो नंबर। तो ये जो मेन फ्रेम है वो एक और दो नंबर है, ये दोनों का ये साइजेस है। उसके बाद ये जितना भी मेंबर का नंबर लिखा है उसी हिसाब से एस एच एस यहाँ पे R H S, R H S लिखा है, मीन्स रेक्टेंगुलर होलो सेक्शन, वो चार नंबर पे प्रोवाइड किया गया। चार नंबर कौन सा है देख लेते हैं, ये वाला, ये जो सेक्शन है और ये जो सेक्शन है, पर्टिकुलरली दो सेक्शन जो है वहां पे आर एच एस में प्रोवाइड किया था सिक्सटी सिक्स, थर्टी थ्री और थ्री पॉइंट सिक्स। वैसे जितना भी सेकेंडरी मेंबर है वो ये सेक्शन, और जो कॉलम था वो I S M में तीन सौ और S H S eighty eighty four, eighty eighty four ये सिक्सटीन नंबर पे, आई थिंक ये हॉरिजॉन्टल मेंबर जो था, ये जो हॉरिजॉन्टल मेंबर था सिक्सटीन ये वाला, वैसे जिससे पास होगा उसी हिसाब से अलग अलग नेमिंग करके ऐसे प्रोवाइड कर सकते हैं। उसके बाद और एक चीज यहाँ पे देखिए, हर एक कनेक्शन पॉइंट जहाँ पे भी मैं मेंशन किया हूँ, देखिए यहाँ पे एफ लिखा हूँ, यहाँ पे ए लिखा हूँ, यहाँ पे सी लिखा हूँ, ऐसे अलग अलग यहाँ पे नेमिंग किया हूँ कनेक्शन पॉइंट पे। जैसे कि सी वाला पॉइंट और उसका डिटेल मैं यहाँ पे प्रोवाइड किया हूँ, जैसे कि सी वाला पॉइंट, सी वाला पॉइंट का डिटेल कौन सा है यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये एच है, जी है, बी, डी, ये वाला सी, सी का जो सेक्शन होगा वो ऐसा होगा, उसका डिफरेंट साइजेस, जो साइजेस पास हुआ है वो साइजेस यहाँ पे मैं लिखा हूँ। ओके, ये देखिए ये सी का ये प्लान है, उसका सेक्शन है। वैसे जितना भी यहाँ पे कनेक्शन होगा वो कनेक्शन का यहाँ पे ओनली नाम प्रोवाइड कर लीजिए, जैसे कि ये टी सेक्शन जैसा है, ऐसे हॉरिजॉन्टल मेंबर के साथ ये कनेक्टिंग है, ए, ए वाला का डिटेल यहाँ पे देखिए, ये वाला देखिए, ये वाला का डिटेल ये देखिए, इसका साइजेस यहाँ पे मेंशन है, कौन सा सेक्शन प्रोवाइड हुआ है वो भी मेंशन है, और उसका टॉप व्यू कैसा होगा वो भी यहाँ पे मेंशन है। वैसे जितना भी सेक्शन वहाँ पे मैं मार्किंग किया हूँ वो सेक्शन वगैरह यहाँ पे मैं ड्रॉ करूंगा। ये हो गया TRUSS 1 और ये है मेरा TRUSS 2। ओके, डिफरेंट क्या था, TRUSS 1 पे मेरा ये हॉरिजॉन्टल मेंबर में डाला हूँ और TRUSS 2 पे वो हॉरिजॉन्टल मेंबर में डाला नहीं हूँ, ठीक है ना, इसलिए मैं इसको अलग सेक्शन लिया था। उसके बाद ये है आपका पर्लिन लेआउट प्लान। पर्लिन में आपको बोला था पर्लिन का साइजेस कौन सा पास हुआ है यहाँ पे, ये वाला 8084 वाला यहाँ पे पर्लिन पास हुआ है। और पर्लिन का जो सेक्शन यहाँ पे होगा वो सेक्शन डिटेल यहाँ पे है, ये देखिए पर्लिन लेआउट। पर्लिन लेआउट के बाद ये आपका बॉटम रनर, जो मैं बोला था टाइप मेंबर, टाइप मेंबर को बॉटम रनर भी बोलते हैं, उसका लेआउट वो एक छोड़ के एक में दिया था। और ये जो ब्रेसिंग भी प्रोवाइड किया था, ये ब्रेसिंग का भी डिजाइन करना है, तो ब्रेसिंग का मैं क्या दिया था, एंगल दिया था। तो यहाँ पे देखिए ब्रेसिंग ये 75, 75, 8 पे आपका पास हुआ है, वो आपको staadpro पे चेकआउट करना है। और ये ब्रेसिंग बॉटम रनर का है 80 84 का, और उसी हिसाब से ये आपका लेआउट और उसका कुछ डिटेल और उसका क्वांटिटी कैलकुलेशन। और ये क्या है, ये आपका साइड व्यू है, ये आपका साइड रनर, साइड व्यू, ये आपका साइड व्यू ऐसा कुछ दिखेगा। उसके बाद यहाँ पे रैंप प्रोवाइड किया गया है, ठीक है ना, जो एंट्री पॉइंट है एंट्री पे एक रैंप प्रोवाइड किया गया है, ये आर्च बीट प्रोवाइड किया गया है, ठीक है ना, ये फ्लोरिंग का डिटेल, ये सारे डिटेल यहाँ पे है, वो आप चेकआउट कर सकते हैं, ये रैंप का। ओके, और ये आपका एक हैंडरेल, उसका जो TRUSS के ऊपर एक हैंडरेल प्रोवाइड किया था, जैसे कि अगर सर्विसिंग के लिए अगर कोई ऊपर चढ़ता है तो ऐसे आपका हैंडरेल ऑल अराउंड हम प्रोवाइड किए थे, ये वाला। तो ऐसे ही ये आप डिजाइन को चेकआउट कर सकते हैं, उसका ड्राइंग को फॉलो कर सकते हैं। देखिए ये, ये वाला सीट, ये सीट के ऊपर यहाँ पे एक हैंडरेल है, हैंडरेल यहाँ पे मेंशन नहीं है, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे हैंडरेल होगा साइड पे। जब भी कोई सर्विसिंग के लिए ऊपर जाएगा तो साइड में एक बाउंड्री जैसा होगा, पैरापेट वॉल जैसा। तो वैसे ही ये देखिए इतना सारा ड्राइंग है, ये ड्राइंग सारे आपका प्रिंट आउट करके वो क्लाइंट को सबमिट करना पड़ता है। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो अगर अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि वो एक मोटिवेशन मिलता है कि बहुत सारा वीडियो इसके लिए लेके आऊँ। तो please like share subscribe my channel and thank you so much for watching my video. Thank you.